आप सबका हार्दिक स्वागत है आपकी YouTube channel green tips advice channel में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में और एक स्टॉक के बारे में चर्चा करेंगे। स्टॉक की जो रिजल्ट है वो रिजल्ट आउट हुई है और स्टॉक की परफॉर्मेंस क्या है, यानी क्वार्टरली 4 नतीजे क्या है, उसको हम देखेंगे, एनालिसिस करेंगे और उसके ऊपर बेस करके हम निवेश करने के लिए सोचेंगे। तो एनालिसिस पे जाने से पहले आप लोगों को जानकारी देना चाहूँगा, अगर आप लोग मेरे थ्रू आस्था ट्रेड में अकाउंट ओपन करते हैं तो आप लोगों को Nifty option, bank Nifty option, stock option, stock future, Nifty future, bank Nifty future, equity cash all segment के कॉल मिलेंगे फ्री में। अगर अकाउंट ओपन करना है तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर कॉल कर सकते हैं। और अगर पेड सर्विस लेना चाहते हैं तब भी मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। 80% इक्विटी के साथ ऑल सेगमेंट में कॉल प्रोवाइड करता हूँ। सुबह 9:15 से 3:15 तक मेरा लाइव सपोर्ट रहता है। तो चलिए फ्रेंड्स, जिस स्टॉक के बारे में चर्चा करने वाला हूँ, स्टॉक का नाम है TCS। Friends, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं TCS। मैंने 16 तारीख को वीडियो अपलोड किया था TCS के बारे में, यहाँ पर मैंने चर्चा किया था। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं TCS। और TCS का जो मैंने यहाँ पर टारगेट दिए थे वो टारगेट लगभग हो चुके हैं और आगे का टारगेट बचे हुए हैं, सेकंड टारगेट, थर्ड टारगेट, वो टारगेट बचे हुए हैं, वो अभी तक अचीव नहीं हुए हैं। और मैंने 16 तारीख को ही TCS के बारे में अपडेट किया था। तो अभी जो है रिजल्ट आउट हुए हैं, तो रिजल्ट में क्या परफॉर्मेंस है वो हम देखेंगे और उसके ऊपर बेस करके हम ये निर्धारित करेंगे कि आगे क्या हो सकते हैं, आगे का लेवल हीट होगा कि नहीं, उसमें हम पोजीशन बना सकते हैं कि नहीं। तो चलिए हम चलते हैं एनालिसिस पर। सबसे पहले हम बात करेंगे कंपनी की जो ओवरव्यू है वो, जैसे खास करके यहाँ पर हम देखेंगे सेक्टर जो है वो IT sector का है, यानी इंडस्ट्री IT software, TCS shares के बारे में चर्चा कर रहे हैं हम। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मार्केट कैपिटल जो है, मार्केट कैपिटल आप लोग देख सकते हैं, ये लार्ज कैप एक शेयर्स है। और मार्केट कैपिटल अगर आप लोग देखें 8 लाख से ज्यादा, यानी 8,05,074 करोड़। आप ये मान के चल सकते हैं कि 8 लाख करोड़ की लार्ज कैप कंपनी है, जिसका PE है 25.58। एक 2000 रुपये का स्टॉक्स और उसका PE सिर्फ और सिर्फ 25 है। तो एक बार सोच के देखिए, ये सभी स्टॉक मिलेंगे आप लोगों को, वो 400 रुपये का स्टॉक है लेकिन उसका PE जो है 30 रुपये, 35 रुपये, 40 रुपये है। ठीक है, तो TCS share जो है एक हाई बीटा स्टॉक्स है और लार्ज कैप स्टॉक्स है, लेकिन PE बहुत कम है। तो यहाँ पर हमें इंडिकेट कर रहा है कि स्टॉक अच्छी है और हम लोग सभी जानते हैं कि TCS share जो है बहुत अच्छे शेयर है। अगर इंडस्ट्री PE देखें तो 21 है। डिविडेंड अगर हम लोग देखें तो डिविडेंड देख सकते हैं, कंपनी ने डिविडेंड अब तक दे चुके हैं 1.94%। डेप्ट कंपनी का जो कर्जा है वो ना के बराबर है। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर हम देखें तो 35.19%, यानी कंपनी का जो प्रॉफिट है, जो रिटर्न ऑन इक्विटी मिल रहा है, जो रिटर्न मिल रहा है वो 35.19%, तो ये जबरदस्त है। प्राइस टू बुक वैल्यू 9, ठीक है, नेट सेल्स अगर हम देखें कंपनी का तो 38,010 करोड़ यानी 38,000 करोड़ का नेट सेल्स है। और प्रॉफिट अगर देखें हम लोग नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहा है 8,126 करोड़ प्रॉफिट हुआ है नेट प्रॉफिट कंपनी का अभी। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हमें जो है कंपनी का ओवरव्यू मिल चुके हैं और भी काफी सारे व्यू पेश करूंगा मैं आप लोगों के सामने, तो पूरी वीडियो को देखिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 10 इयर्स का जो परफॉर्मेंस है वो है 255%। ठीक है, 10 इयर्स का परफॉर्मेंस 1397, 5 इयर्स का 93.51%, 3 इयर्स का 70.12%, 1 इयर्स का 35.81%, YTD यानी अब तक का 13.31%। अगर हम 1 मंथ रिटर्न देखें तो 6.14%, 1 वीक रिटर्न 6.26%। तो यहाँ पर जो हमें मिल रहा है, क्या मिला फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें सिर्फ रिटर्न ही रिटर्न मिल रहा है। यहाँ पर कोई ऐसा नहीं है कि हमें रिटर्न नहीं मिल रहा। 1 वीक बोलो, 1 मंथ बोलो, YTD, 1 year, 3 years, 5 years, 10 years, मतलब कि हर तरीके से रिटर्न मिल रहा है। ओके, दूसरी तरफ अगर हम लोग देखें year to year result, year to year performance अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर आप लोगों को मिलेंगे कि मार्च 2018 में कंपनी का जो नेट सेल्स है 32,000 करोड़ का नेट सेल्स था और अभी 38,000 करोड़ हो चुका है, यानी 18.50% का ग्रोथ मार्च 2018 और मार्च 2019 को अगर हम कंपेयर करें तो। ठीक है फ्रेंड्स, यानी मार्च 2018 के तुलना में 18.50% ग्रोथ हुआ है नेट सेल। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखिए 16.44% ग्रोथ, जहां पर 8,600 करोड़ था वहां पर 10,074 करोड़ का नेट प्रॉफिट है कंपनी का, यानी ऑपरेटिंग प्रॉफिट। ठीक है, अगर कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट देखें तो 17.70% है, इंक्रीज हुआ है, जहां पर करीबन 7,000 करोड़ था वहां पर हो चुका है 8,126 करोड़। ठीक है, और कुछ रिपोर्ट हम लोग देख लेते हैं। ये हमने देखा ईयर ऑन ईयर, अगर हम देखें क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो यहाँ पर आप लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पर भी देखिए पॉजिटिव है, चेंज 1.8%, 1.80, करीबन 2% का इंक्रीज हुआ है दिसंबर 2018 यानी 2018 की दिसंबर मंथ में जो रिजल्ट था उसमें कंपनी को 37,338 करोड़ का प्रॉफिट था, नेट सेल्स था। और अभी का नेट सेल्स क्या है, वही 38,000। ठीक है, यहाँ पर 37,000 है, 37,338 और अभी 38,010। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए यहाँ पर थोड़ा सा माइनस है पिछले दिसंबर की तुलना में, अभी क्या थोड़ा सा माइनस है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं। ईयर टू ईयर अगर हम देखें तो कंपनी का जो रिजल्ट जबरदस्त रिजल्ट है।
दूसरी तरफ अगर हम लोग देखें कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट, वो यहाँ पर इंक्रीज है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस में, ठीक है। देखिए 0.26%, जहाँ पर 8,105 करोड़ का प्रॉफिट, वहां पर 8,126 करोड़ का प्रॉफिट है। ओके, चलिए और कुछ रिपोर्ट देख लेते हैं। यहाँ पर फिक्स्ड एसेट देख लेते हैं कंपनी का, ठीक है। बैलेंस शीट से हमें पता चल जाएंगे कंपनी अपना जो बैलेंस शीट है उसको मेंटेन करके चल रहा है कि नहीं। यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो मार्च 2018 में 235 करोड़ का कर्जा था और अभी 44 करोड़, यानी ना के बराबर है, ठीक है। 81.28% डिक्रीज कर चुकी है कंपनी। कंपनी का 235 करोड़ का कर्जा था और अभी सिर्फ और सिर्फ 44 करोड़। लेकिन लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज अगर देखें तो कंपनी का इंक्रीज हुआ है 31.85%, यानी लाइबिलिटीज इंक्रीज हुआ। एक बार सोच के देखिए लाइबिलिटीज, तो यहाँ पर इंक्रीज होने से कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस में प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है, ईयर टू ईयर में प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है, और जहां पर कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है और कर्जा कंपनी का डिक्रीज हो रहा है तो वहां पर लाइबिलिटीज थोड़ा सा इंक्रीज होगा। ये फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड का ये तरीका होता है, कोई भी कंपनी बोलो आप, क्योंकि कंपनी को अगर प्रॉफिट करना है या कर्जा माफ करते हैं तो वहां पर कंपनी का पैसा जो है दब जाते हैं, ठीक है, और लाइबिलिटीज कंपनी के इंक्रीज हो जाते हैं। दूसरी तरफ करंट एसेट अगर देखें तो करंट एसेट देखिए सबसे अहम जो बात होता है, मार्च 2018 में 81,000 करोड़ का क्या था, करंट एसेट था, और अभी क्या करंट एसेट है 92,000, तो 13.43% इंक्रीज हुआ है। इसलिए लाइबिलिटीज थोड़ा सा इंक्रीज होने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। दूसरी तरफ अगर हम देखें शेयर होल्डिंग पैटर्न जो बहुत इंपॉर्टेंट है, शेयर होल्डिंग पैटर्न में सबसे पहले हम देखेंगे गिरवी है कि नहीं शेयर। अगर शेयर गिरवी देखें तो यहाँ पर 2.94 करीबन 3% का शेयर गिरवी है, प्लस शेयर है प्रोमोटर्स का। तो FII का जो हिस्सेदारी है 15.8%, इंश्योरेंस का हिस्सेदारी 5.23%, नॉन इंस्टीट्यूशन 4.32%, म्यूचुअल फंड्स का 2.49% और प्रोमोटर्स का 72%। जहां पर प्रोमोटर्स का हिस्सेदारी 72% है तो काफी स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स है, क्योंकि प्रोमोटर सिर्फ प्रोमोटर्स नहीं, देखिए promoters, FII, insurance, non institution, mutual fund सभी ने इन्वेस्ट करके रखे हैं और प्लेस शेयर सिर्फ नियर अबाउट 3% है। ओके, चलिए फ्रेंड्स अब हम कंपनी का अर्निंग पर शेयर देख लेते हैं, यानी कंपनी को पर शेयर में कितना प्रॉफिट हो रहा है वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए अर्निंग पर शेयर जो है 79.77 है, लगभग 80 रुपीज प्रॉफिट कर रहा है कंपनी पर शेयर में। ये भी एक अच्छी कंडीशन में है। दूसरी तरफ अगर हम देखें कुछ एनालिसिस, तो यहाँ पर देखिए इसको आप टेक्निकल एनालिसिस, इससे पहले हमने फंडामेंटल देखा, अब इसको टेक्निकल एनालिसिस कह सकते हैं। टेक्निकल एनालिसिस है। 1 ईयर पहले कंपनी का प्राइस था 1579। ओके, 6 मंथ पहले प्राइस था 1929, 3 मंथ पहले 1900, 1 मंथ पहले था 222, 2 वीक्स पहले 214 और 1 वीक पहले 2019, यानी 2019, 2014, 2022, 1900, 1929 एंड 1589। ओके, अगर हम लोग प्राइस गेन को देखें तो देखिए 36% का गेन था, 11% का गेन, 13% गेन, 6% गेन, करीबन 7% गेन और यहाँ पर करीबन 6.5% गेन। ओके, अब हम मूविंग एवरेज को एक बार देख लेते हैं। मूविंग एवरेज अगर हम लोग देखें तो 3 डेज का जो लेवल है 2131, 5 days 2085, 10 days 2069, 15 days 2059, 22 days 2040, 30 days 2032, 50 days 2023, 100 days 1979, 200 days 1981। यानी स्टॉक्स ऑल डीएमए लेवल के ऊपर अभी चल रहा है, क्योंकि स्टॉक प्राइस अभी करंट प्राइस जो है 2150, तो स्टॉक जो है अभी काफी स्ट्रांग है और फंडामेंटली स्ट्रांग है। थोड़ा सा पीवोट लेवल को हम लोग एक बार देख लेते हैं। पीवोट लेवल को अगर देखें तो देखिए डे पीवोट लेवल है 2139.75, तो स्टॉक अभी डे पीवोट लेवल के ऊपर चल रहा है। दूसरी तरफ वीकली पीवोट लेवल अगर हम देखें तो 2115 है, तो 2 वीक पीवोट लेवल के ऊपर भी प्राइस अभी है। दूसरी तरफ अगर हम मंथली पीवोट लेवल देखें तो 2104, यानी stock weekly, daily, monthly pivot level के ऊपर चल रहा है और हमें एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दे रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स एक बार टेक्निकल चार्ट को भी हम देख लेते हैं। टेक्निकल चार्ट को अगर देखें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 9 days closing price, 15 days closing price को ब्रेकआउट किया है। स्टॉक प्राइस अभी 9 डेज क्लोजिंग प्राइस के ऊपर है। सिर्फ 9 डेज नहीं, इससे पहले जो हमने मूविंग एवरेज के चर्चा किए थे ऑल डीएमए लेवल के ऊपर चल रहा है, ठीक है। तो स्टॉक अभी स्ट्रांगली अपट्रेंड में है। यहाँ पर जो और एक स्ट्रॉन्ग दिशा में दिखाई दे रहा है वो है 9 डेज 15 डेज को क्रॉस ओवर किया है। दूसरी तरफ अगर हम एमएसीडी को देखें तो एमएसीडी मेन लाइन जो है वो सिग्नल लाइन के ऊपर है और इनिशियली बाइंग सिग्नल पे है और दोनों लाइन जीरो लाइन के ऊपर है। आरएसआई का ट्रेंड भी ऊपर की तरफ है 1 डे चार्ट में। अगर हम लोग वीकली चार्ट में देखें तो एक बार ये भी देख लेते हैं कि पोजिशनली हमें स्ट्रॉन्ग कोई दिशा दिखाई दे रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर भी देखें तो आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स, RSI जो है 62 में है और भी ऊपर जा सकते हैं, ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी है। और MACD main line signal line के ऊपर है, यहाँ पर भी देखिए वीकली चार्ट में, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं वीकली चार्ट में 9 डेज 15 डेज को ब्रेकआउट किया, जैसे वो 1 डे चार्ट में क्रॉसओवर किया था, ब्रेकआउट किया था। और कैंडल को भी देखिए पिछले हफ्ते की हाई प्राइस के ऊपर क्लोज हुआ है। तो यहाँ पर भी हमें इंडिकेट कर रहा है टेक्निकल चार्ट में, और फंडामेंटली भी स्ट्रांग है, तो स्टॉक में हम निवेश कर सकते हैं। तो इससे पहले जो हमने वीडियो अपलोड किए थे यहाँ पर TCS 16 तारीख को, इस वीडियो को एक बार देख लीजिएगा। यहाँ पर जो लेवल है उसी लेवल पे हम लोग निवेश कर सकते हैं। लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग निवेश करते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह परामर्श लेने के बाद ही निवेश करें। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना से, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग मेरे थ्रू आस्था ट्रेड में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर मेरे थ्रू अकाउंट ओपन करते हैं तो आप लोगों को ऑल सेगमेंट के कॉल फ्री में मिलेंगे। तो आज के लिए इतना से, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।